सब्सक्राइब कीजिए AJJU EDUCATION यूट्यूब चैनल को लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोज़ देखने के लिए। सबसे पहले नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ, आपको करना है अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड, जिसके ऊपर मिलते हैं आपको फ्री में बेस्ट कोर्सेस। तो वहाँ पर मैं भी पढ़ाता हूँ। तो आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। उसके बाद में आपको उसके अंदर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद में आपके सामने सर्च बॉक्स दिखाई देगा, उसमें आपको मेरा नाम लिखना है अजय पाल। फिर आपको मेरी प्रोफाइल नज़र आ जाएगी इस प्रकार से, ये मेरी फ़ोटो दे रखी है। फिर आपको वहाँ से फॉलो करना है। अगर आप मेरे कोर्सेस देखना चाहते हैं मैथमेटिक्स, जनरल साइंस के, तो आप देख सकते हैं, क्योंकि रोज़ाना अपडेट करता हूँ मैं।
हाँ जी नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है AJJU EDUCATION यूट्यूब चैनल पर। जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दबा लीजिए बेल आइकन का बटन। तो दोस्तों आज हम आपका स्टार्ट करने जा रहे हैं ऑनलाइन Practice Test नंबर पाँच, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो जिस भी कैंडिडेट ने अभी तक पिछले चारों टेस्ट नहीं देखे तो देख लीजिए, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिए गए हैं और या आप इस यूट्यूब चैनल के ऊपर देख सकते हैं, सभी के सभी अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर रहे हैं ऑनलाइन Practice Test नंबर पाँच। तो आपको वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ, आपको कोई भी क्वेश्चन का आंसर देना हो तो प्लीज़ क्वेश्चन नंबर ज़रूर लगाना है, जिससे कि हमको पता चल जाए आप कौन सी क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। जैसे मान लो आप पहले का आंसर दे रहे हो, पहले का ए है तो आप एक नंबर लगा के ए टाइप करना है। दूसरे का जैसे मान लो सी है तो दो नंबर लगा के सी टाइप करना है। तो इस प्रकार से आपको टाइप करना है दोस्तों, जिससे कि हमें पता चल सके। अगला प्रश्न, चलिए दोस्तों स्टार्ट कर रहे हैं। पहला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किसमें प्रतिरोध का जो ऋणात्मक तापक्रम गुणांक होता है? ताम्र में, जिसको तांबा बोला जाता है, या रजत में, या एल्यूमिनियम में, या सिलिकॉन में। यानी चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से किसमें प्रतिरोध का ऋणात्मक तापक्रम गुणांक होता है? कौन से में होता है प्रतिरोध का नेगेटिव? जल्दी से बता दीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है, कुछ कैंडिडेट्स गलत कर रहे हैं इसका आंसर। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी सिलिकॉन, जो कि एक अर्धचालक होता है। अर्धचालक में दो पदार्थ होते हैं, एक होता है सिलिकॉन, एक होता है जर्मेनियम, जिससे आईसी चिप वगैरह बनाई जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों दो नंबर, सोल्डर किसका मिश्र धातु है? ये क्वेश्चन पूछा गया DMRC में। सोल्डर किसकी मिश्र धातु है? ताम्र एवं एल्यूमिनियम की, टीन एवं सीसा की, या निकल, ताम्र और जस्ता तीनों की, या रजत, ताम्र और सीसा तीन इनकी। जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके।
तो साथ में मैं अपने कमेंट भी छोड़ रहा हूँ कमेंट बॉक्स में, जो सबसे पहले आंसर दे रहा है मैं सिर्फ उन्हीं के नाम टाइप कर रहा हूँ दोस्तों। सोल्डर किसकी मिश्र धातु होती है, जल्दी से बता दीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी टिन एवं सीसा की मिश्र धातु होती है हमेशा सोल्डर। ये DMRC में पूछा गया था क्वेश्चन। अगला प्रश्न है तीन नंबर, यह भी DMRC में आया हुआ है क्वेश्चन। सोल्डर हेतु किस प्रकार का फ्लक्स उपयोगी होता है, यानी सोल्डर हेतु किस प्रकार का फ्लक्स उपयोगी होता है, जिंक क्लोराइड वाला, टेलो वाला या हाइड्रोक्लोराइड वाला या रेजिन वाला, कौन सा होगा? जल्दी से बता दीजिए जिसको भी आंसर पता है। कमेंट बॉक्स में आपको जैसा भी आता है वैसा ही कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए, और साथ में आपको क्वेश्चन नंबर ज़रूर लगाना है क्योंकि आपके कमेंट है वो लेट आ रहे हैं थोड़े, इसी वजह से हमें पता चल सके आप कौन से क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। तो सोल्डर हेतु किस प्रकार का फ्लक्स उपयोगी होता है, जल्दी से बता दीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी रेजिन प्रकार का। ये DMRC में आया हुआ है क्वेश्चन। अगला प्रश्न है चार नंबर, इलेक्ट्रॉन सिद्धांत के आधार पर इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित होता है, नकारात्मक से सकारात्मक की ओर जाते हैं या सकारात्मक होता है उससे नकारात्मक की ओर जाते हैं या सकारात्मक की ओर जाते हैं या नकारात्मक की ओर जाते हैं। जल्दी से बता दीजिए, इलेक्ट्रॉन सिद्धांत के आधार पर इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित होता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है जयपुर मेट्रो रेल कॉरपोरेशन में, JMRC में। तो सकारात्मक को आप धनात्मक भी बोल सकते हैं और जो नकारात्मक होता है इसको आप ऋणात्मक भी बोल सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में इसी प्रकार से पूछा जाता है, एग्जाम होता है तो थोड़ा बहुत घुमा फिरा कर जिससे कि हमारे समझ से बाहर हो जाए। इलेक्ट्रॉन्स सिद्धांत के आधार पर इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित होता है, जल्दी से बता दीजिए। कुछ कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर होगा ए, नकारात्मक से सकारात्मक की ओर जाते हैं हमेशा जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इलेक्ट्रॉन के सिद्धांत पर, यानी नकारात्मक का मतलब हो गया नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर जाते हैं, हमेशा आपको याद रखना है नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों पाँच नंबर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता दीजिए, इलेक्ट्रॉन के प्रवाह से किसका निर्माण होता है? ये भी JMRC में पूछा गया क्वेश्चन है। यानी इलेक्ट्रॉन होता है उसके प्रवाह से किसका निर्माण होता है, धारा का, वोल्टेज का, ऊर्जा का या प्रतिरोधकता का? जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके।
तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ए, धारा का, यानी इलेक्ट्रॉन के प्रवाह से हमेशा धारा का निर्माण होता है। अगला प्रश्न है छः नंबर, फेरड की इकाई क्या होती है? वोल्टेज, कैपेसिटेंस, एनर्जी या पावर, कौन सा होगा इनमें से? जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। फेरड की इकाई क्या होती है? कल शाम को आठ बजे लेकर आएंगे हम आपके लिए अगला टेस्ट इसी यूट्यूब चैनल पे, बने रहिएगा हमारे साथ। और जिसने अभी तक पिछले टेस्ट नहीं देखे तो देख लीजिए, सभी के सभी वीडियोस अवेलेबल है। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आया है। इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी कैपेसिटेंस होती है हमेशा फेरड की इकाई। अगला प्रश्न है दोस्तों सात नंबर, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके आंसर। जब संधारित्र को पूरी तरह आवेशित कर दिया जाता है या पूरी तरह से चार्ज कर दिया जाता है तो परिपथ में जो धारा का मान होता है वो क्या होगा? ये DMRC में पूछा गया क्वेश्चन है। अधिकतम होगा, न्यूनतम होगा या शून्य होगा या संयत होगा? जल्दी से बता दीजिए। यानी जब कोई संधारित्र है या कैपेसिटर है उसको हम पूरी तरह से चार्ज कर देते हैं या आवेशित कर देते हैं तो जो परिपथ होगा या सर्किट बोल सकते हैं इसको, तो उसमें धारा का मान किस प्रकार का होगा? जल्दी से बता दीजिए। कुछ कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है। आपको जैसा भी आता है वैसा ही टाइप कर दीजिए कमेंट बॉक्स में। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सी। कुछ कैंडिडेट्स ने सही जवाब दिया इसका। जो सबसे पहले आंसर टाइप करा है बिल्कुल सही, तो उसके मैं नाम टाइप भी कर रहा हूँ कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर होगा दोस्तों सी, शून्य होगा हमेशा। यानी जब कोई संधारित्र होगा उसको हम पूरी तरह से चार्ज कर देते हैं तो परिपथ होगा या सर्किट बोल सकते हैं जिसको, तो उसमें हमेशा धारा का मान है वो शून्य होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों आठ नंबर, शुद्ध धारिता सर्किट का शक्ति गुणक क्या होता है? अधिकतम, इकाई या 0.8 अग्रता वाला या शून्य वाला, कौन सा होगा इनमें से आंसर? जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। शुद्ध धारिता सर्किट का शक्ति गुणक किस प्रकार का होता है? तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा डी, शून्य, यानी शुद्ध धारिता सर्किट का शक्ति गुणक है वो शून्य होता है। अगला प्रश्न है नौ नंबर, चालकों के मध्य उत्पन्न किए हुए आरक को घटाने के लिए, आरक को बोला जाता है चिंगारी भी बोल सकते हैं दोस्तों हम, ये DMRC में पूछा गया क्वेश्चन है, यानी चालक होते हैं दो, उनके मध्य जो उत्पन्न हुए आरक होगा या जो चिंगारी होती है उसको घटाने के लिए कौन सी वैद्युत युक्ति प्रयुक्त होती है? धारित्र, प्रतिरोध, डायोड या ट्रांजिस्टर? कौन सा होगा इनमें से आंसर? जल्दी से बता दीजिए। यानी दो चालक हैं, उनके मध्य अगर कोई आरक पैदा हो रही है तो उसको घटाने के लिए कौन सी युक्ति का प्रयोग किया जाता है? कुछ कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ए, धारित्र का प्रयोग किया जाता है हमेशा। ये क्वेश्चन DMRC में पूछा गया है दोस्तों। आज जो लगभग मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ आप सभी के लिए, वो सभी के सभी एग्जाम में आए हुए हैं। अगला प्रश्न है दस नंबर, ये MOST IMPORTANT QUESTION आप सभी के लिए, डिस्चार्ज बैटरी के आंतरिक प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है? यानी जब बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है तो उस समय उसके जो आंतरिक प्रतिरोध होता है उस पर क्या प्रभाव पड़ता है? वो घट जाता है या वही रहता है या बढ़ जाता है या ऋणात्मक हो जाता है? जल्दी से बता दीजिए। यानी जब बैटरी होगी तो वो डिस्चार्ज हो जाएगी तो उसका आंतरिक प्रतिरोध है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। जिस जिसको टेस्ट अच्छा लग रहा है प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो कर लीजिए। हाँ तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सी, कुछ कैंडिडेट्स ने गलत किया इसका आंसर। यानी बैटरी जितनी भी डिस्चार्ज होती जाएगी उतना ही उसका जो आंतरिक रेजिस्टेंस है या जो आंतरिक प्रतिरोध बोल सकते हैं उसको, तो वो बढ़ता जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों ग्यारह नंबर, सीसा संचायक बैटरी के इलेक्ट्रोलाइट में पानी तथा अम्ल का अनुपात कितना रखते हैं? जल्दी से बता दीजिए। यानी जो सीसा संचायक बैटरी होती है जिसको लेड एसिड बैटरी बोला जाता है, तो उसमें जो इलेक्ट्रोलाइट होता है और पानी होता है उन दोनों का अनुपात कितना रखा जाता है? दो अनुपात एक, सोलह अनुपात एक, तीन अनुपात एक या पाँच अनुपात एक, कौन सा होगा इनमें से आंसर? जल्दी से बता दीजिए दोस्तों। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, तो आप सभी की तैयारी वैसे अच्छी है सभी की। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सी, तीन अनुपात एक रखा जाता है हमेशा जो इलेक्ट्रोलाइट में पानी और अम्ल होता है उनका अनुपात। अगला प्रश्न है बारह नंबर, निम्न में से कौन सा लोह चुंबकीय पदार्थ है? यानी चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से कौन सा लोह चुंबकीय पदार्थ है? निकल, प्लेटिनम, एल्यूमिनियम या जस्ता। लोहा चुंबकीय पदार्थ कौन सा है इनमें से? जल्दी से बता दीजिए।
बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी निकेल। यह एक लोहा चुंबकीय पदार्थ है। अगला प्रश्न है तेरह नंबर, विद्युत मशीनों की क्रोड को पटलित क्यों बनाते हैं? यानी जो वैद्युतिक मशीनें होती है उनकी क्रोड को पटलित क्यों बनाया जाता है? भंवर धारा हानियों को कम करने के लिए, ताम्र हानियों के लिए, या जो लोहे हानियाँ होती है उनके लिए, या इनमें से कोई नहीं? कौन सा होगा इनमें से आंसर? यानी विद्युत मशीनें होती है उनकी क्रोड को पटलित क्यों बनाते हैं? जल्दी से बता दीजिए, आपको जैसा भी आता है कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए। हाँ दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा, बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब सही है। इसका आंसर होगा ए, भंवर धारा हानि को कम करने के लिए हमेशा विद्युत मशीनों की क्रोड को पटलित बनाया जाता है। अगला प्रश्न है चौदह नंबर, विद्युत चुंबकीय सामर्थ्य कैसे बढ़ाई जा सकती है? जल्दी से बता दीजिए। टर्न की संख्या को बढ़ाकर, या धारा का परिमाण बढ़ाकर, या धारा का परिमाण घटाकर, या चालक की लंबाई को बढ़ाकर? कौन सा होगा इनमें से आंसर? यानी विद्युत चुंबक है उसकी सामर्थ्य को बढ़ाना है हमें, तो हम क्या करेंगे? जल्दी से बता दीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बी, धारा का परिमाण को बढ़ाकर। यानी अगर हम धारा के परिमाण को बढ़ा देंगे तो उससे जो विद्युत चुंबक होगी उसकी सामर्थ्य भी बढ़ जाएगी। अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, आज का last and final question, voltage व धारा के बीच का कोण क्या कहलाता है? जल्दी से बता दीजिए। लोड कोण, फोरम गुणांक, चरम गुणांक या फेज अंतर। वोल्टेज व धारा के बीच का कोण क्या कहलाता है? बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा डी, फेज अंतर कहलाता है। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आया है। तो धन्यवाद दोस्तों आप सभी का जुड़ने के लिए आज वाले टेस्ट में। जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि कल शाम को आठ बजे हम आपके लिए लेकर आएंगे अगला टेस्ट इसी यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों अगर आपको आज का टेस्ट अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करना, और साथ में अगर आपको कोई कमी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, और साथ में इसे अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स को पता चल सके इस LIVE टेस्ट के बारे में। धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ रहे। आपका भरोसा हमारा साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।